Hello friends, welcome to my channel Atrangi veg food. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं मसाला पूरी। मसाला पूरी तो आपने बहुत बनाई होगी, बहुत खाई होगी, लेकिन ये वाली कुछ खास है। खास इसलिए कि इनको आप नॉर्मल ब्रेकफास्ट और टी टाइम में तो बना ही सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी तो है ही, साथ ही आप इसको व्रत में भी बना के खा सकते हैं। तो चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिए हैं तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू, उसमें मैंने डाल दिया है दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, थोड़ा सा हरा धनिया कलर के लिए। फिर इसमें डाल देंगे एक चम्मच चिली फ्लेक्स, ये बहुत ज़्यादा तीखा नहीं है, अगर आपका तीखा हो तो आप कम ज़्यादा इसको कर सकते हैं। फिर डाल देंगे आधा चम्मच बारीक कुटी हुई काली मिर्ची। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ आटा। ये जो आटा है वो मैंने समा और साबूदाना को थोड़ा सा रोस्ट किया है और उसको मिक्सी में बारीक पीस लिया है मैंने इसको। बिल्कुल आप ऐसे इसको तैयार करके आटा रख सकते हैं और ये आटा बिल्कुल एक से डेढ़ महीने तक ख़राब बिल्कुल भी नहीं होता है। आप एयरटाइट कंटेनर में इसको बंद करके रख दीजिए। सिंपली साबूदाना और समा के चावल को दोनों मेज़रमेंट जो है एक ही एक एक कटोरी आपको लेना है सेम क्वांटिटी में, और दोनों को थोड़ा सा हल्का भून लेना है कढ़ाई में और उसको पीस के मिक्सी में रख लेना है। आप बहुत ही मल्टीपर्पज़ यूज़ है इसका, तो कभी भी आप इसको बनाना हो, इसको व्रत के लिए या नॉर्मल भी आप इसको बना के रख सकते हैं और खा सकते हैं। फिर इसमें मैंने डाल दिया है थोड़ा सा सेंधा नमक डाला है, क्योंकि मैं व्रत के लिए बना रही हूँ। आज मेरा गुरुवार का व्रत था तो मैंने इसलिए बनाया इसको। तो अब इसको मैंने गुनगुने पानी से इसका आटा लगा के रख दिया है। आटे को लगा के करीब आधे घंटे तक हमें इसको रख देना है और रखने के बाद आधे घंटे बाद हमें इसको बहुत अच्छे से मसल लेना है। मसलने के बाद हम इसकी पूड़ियाँ बनाना शुरू करेंगे। मसलने से क्या है ना, थोड़ा आटे में ना लोच आ जाएगा, तो थोड़ा सा अच्छे से आपकी पूड़ियाँ बन पाएगी, किनारियाँ बहुत अच्छे से आपकी फटेगी नहीं किनारियाँ, पूड़ियाँ बहुत अच्छे से बन जाएगी। अब मैंने थोड़ा सा तेल लगा लिया है बेलन में भी और थोड़ा सा पूड़ी के ऊपर भी, मोयन या तेल कुछ भी हम लगा सकते हैं, इसमें घी भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और इसको थोड़ा थोड़ा मोटा टाइप का बेल लेंगे, जैसे बेड़े ही पूड़ी होती है ना, उस तरह से ना पूड़ी ना कचौड़ी जैसा टेस्ट आता है इसका, बहुत ही यमी लगती है फ्रेंड्स। एक बार बना के ज़रूर देखें, बहुत ही आपको मज़ा आ जाने वाला है। तो आपको अगर ये रेसिपी अच्छी लग रही है और आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो जल्दी जल्दी लाइक का बटन दबा दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिसके बिल्कुल भी कोई चार्जेस नहीं है। तो फॉलो कर लीजिए मुझे फटाफट से, ताकि ऐसी ही शानदार रेसिपीज़ आगे भी आपको देखने को मिलती रहें। तो यहाँ पे मैंने सारी पूड़ियाँ ऐसे बना के रख ली हैं। अब चलिए अब इनको करते हैं फ्राई। फ्राई करते समय हमें बहुत ध्यान रखना है। एक तो जो तेल का टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा हाई होना चाहिए जब हम पूड़ी को तेल में डालेंगे तब।
ये देखिए मेरी सारी पूड़ियाँ बन के हो गई हैं तैयार। इसका मोटा और ज़्यादा, बहुत ज़्यादा पतली नहीं करनी हमें, नहीं तो ये फटने लगेगी। यहाँ पे मैंने पहले से ते, तेल गरम करने के लिए रख दिया था। अब जब हम इसको तलेंगे ना तो थोड़ा सा ये साबूदाना है, क्योंकि ये साबूदाने का आटा हम यूज़ कर रहे हैं, तो थोड़ा सा हो सकता है आपको कि ते, तेल ठंडा हो तो ये चम्मच में चिपकना शुरू हो जाए, इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखना है। थोड़ा सा इसको थोड़ा सा दबा दबा के सेकेंगे ताकि जो हमारी पूड़ी है बिल्कुल बढ़िया फूल जाएगी। तो ये देखिए बढ़िया शानदार क्रिस्पी क्रिस्पी हमारी पूड़ी बन के हो गई है तैयार। ये देखिए ऐसे ही सारी पूड़ियाँ हम सेक लेंगे और मुझसे तो वेट नहीं हो रहा है, मुझे तो चाय के साथ ये पूड़ियाँ बहुत पसंद है, तो मैं तो जा रही हूँ खाने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करते जाइए और फटाफट से आटा बना के तैयार कर लीजिए और खाइए और एंजॉय कीजिए। और हाँ, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। ओके बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में।